नमस्कार दोस्तों, एसएसआर मामले में एक बड़ी ही खबर आ रही है और वो खबर काफ़ी चौंकाने वाली है, क्योंकि पिछले लगभग एक साल आठ महीने से ऐसा कोई भी अपडेट्स नहीं आया। जबकि आपको याद होगा कि कई बार हंगामे होते गए, कई बार लोगों ने काफ़ी मांग किया कि इस मामले में कुछ अपडेट मिले, यहाँ तक कि बहुत बार सीबीआई दफ्तर पे प्रदर्शन भी किया गया। लेकिन आपको ये भी याद होगा कि सुब्रमण्यम स्वामी को उनकी तरफ से कुछ लिखित आए थे कि हम हर एंगल पे जांच कर रहे हैं। खैर, ये सब तो अपडेट्स हैं, लेकिन जो अभी जो एक बात निकल कर के सामने आई है वो ये है कि इस मामले के एक ऐसे आरोपी जो कि बिल्कुल ही साइलेंट है, जिसके बारे में किसी को शक नहीं था, उसकी खोजबीन जारी हो चुकी है। और पिछले कुछ समय में बहुत ऐसे लोग सुशांत के दोस्त बनकर के उभरे थे, उनसे भी अब पूछताछ करने की तैयारी चल रही है, क्योंकि अगर आप सुशांत के दोस्त थे तो आपके पास भी बहुत सारे इंफॉर्मेशन होंगे और उन लोगों से अब बारी-बारी से पूछताछ की जाएगी। जो इंटरनल खबर है उसके मुताबिक जो जांच एजेंसी है वो इस एसएसआर मामले में कोई भी कोताही बरतने के मूड में नहीं है, क्योंकि उनके ऊपर पूरे सरकार के साथ-साथ आम जनता का भी बहुत बड़ा प्रेशर है और उस प्रेशर के कारण एजेंसियां कई एंगल से जांच कर रही है। कुछ दिनों पहले काफ़ी कड़ी पूछताछ की गई थी सिद्धार्थ पिठानी से, और अब जो तैयारी चल रही है उसके मुताबिक जो लोग भी सुशांत के दोस्त थे उन सब के ऊपर कड़ी पूछताछ का एक संकट गहराने वाला है, क्योंकि उन सबको अब बारी-बारी से बुला करके और बहुत ऐसी एंगल्स हैं, बहुत ऐसे विषय हैं जिस पे अभी पूछताछ किया जाना बाकी है, क्योंकि जब तक इस मामले में गहरी और कार्रवाई का, कार्रवाई, गहरी कार्रवाई और गहरी पूछताछ की व्यवस्था नहीं बनती है तब तक इस मामले में बहुत कुछ सामने नहीं आ रहा है और ये एक बड़ा चुनौती साबित हो जाना रहा हो रहा है। इस मामले के अंदर अभी ये देखा जा रहा है कि बहुत ज़्यादा अपडेट्स नहीं आ रहा है, लेकिन आम जनता इस मामले में काफ़ी एक्टिव है और आम जनता की जो मांग है उसके कारण से एजेंसियों के ऊपर भी काफ़ी दबाव बना हुआ है सरकार की तरफ से कि इस मामले में आप जल्दी जांच करें और बताएं। तो हमें बिल्कुल ही इंतज़ार रहेगा और आपको भी। तो अगले अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और लगातार बने रहिए। जय हिंद, जय भारत।